हेलो फ्रेंड्स, इस डेमो में मैं आपको डिस्क्राइब करूँगा कि आपका डेटा एक बार तो कॉपी हो गया फ्रॉम इस एनएफएस से इधर, ठीक है। अभी सोचिए एप्लीकेशन सर्वर तो कॉन्टिन्यूस इसको यूज़ कर रहा है, तो फॉर एग्जांपल मेरा एप्लीकेशन सर्वर भी इसको कॉन्टिन्यूसली यूज़ कर रहा है और इसमें डेटा फिर भी ट्रांसफ़र कर रहा है, तो फिर क्या होगा? फॉर एग्जांपल मैंने अभी तक का सारा डेटा कॉपी कर लिया, लेकिन फिर भी लास्ट वन वीक में जो भी डेटा इसमें हुआ उसको भी मुझे S3 में यूज़ करना है। तो मैं क्या करता हूँ, तो मैं अपनी एप्लीकेशन सर्वर पे आया, यहाँ पे मैं अपने इस फोल्डर पे पर्टिकुलर जाता हूँ स्लैश एम एन टी और देखता हूँ सेम सारी फाइल्स वैसे ही हैं। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, कुछ और फाइल्स को कॉपी करता हूँ, कॉपी स्लैश ई टी सी, जो भी फाइल्स जी से स्टार्ट होती हैं, देखता हूँ जी से कितनी फाइल हैं, काफ़ी फाइल्स हैं, तो मैं जी स्टार इसमें दे देता हूँ। तो ये सारी नई फाइल्स मेरी इसमें जी से one two three four five six files मैंने नई कॉपी कर ली अभी, ठीक है। तो टाइम स्टैम्प भी आप देख सकते हो, ये एट ट्वेंटी थ्री का है और पिछले डेमो में मैंने आपको दिखाया था कि हम लोग कैसे इसको पूरा सेटअप कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये हो गया। अभी आज मैंने अपनी कंपनी को बोला कि ओके हम लोग डाउन टाइम लेने के लिए तैयार है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इस एप्लीकेशन सर्वर को इसके साथ अनमाउंट कर दूँ ताकि कोई भी नया डेटा यहाँ पे और कॉपी ना हो। तो मैं आज अपनी कंपनी से बोलता हूँ ठीक है, हमें चार घंटे का टाइम दीजिए या दो घंटे का टाइम दीजिए, हम उसमें कर देते हैं। तो मैं अपनी एप्लीकेशन सर्वर पे आता हूँ, तो मैं इस एनएफएस सर्वर को अनमाउंट कर देता हूँ यहाँ से। तो अनमाउंट करने के लिए सबसे मेजर मेरे पास यही है, मैं इसको अपने पाथ को अनमाउंट कर देता हूँ, N F S hyphen mount, तो अनमाउंट हो गया। अभी यहाँ से मेरा एक्सेस वहाँ पे बंद हो गया है, ठीक है। अगर आप देखोगे तो मेरा जो एन एफ एस सर्वर था, मैं उसके ऊपर, उस एन एफ एस सर्वर के ऊपर अभी कुछ मतलब कनेक्टिविटी नहीं है मेरी एप्लीकेशन सर्वर की। ये मैं एप्लीकेशन एन एफ एस सर्वर से भी कर सकता था और मैंने एप्लीकेशन सर्वर से इसको अभी ये कनेक्टिविटी को मैंने ब्रेक कर दिया। तो ये जो कनेक्टिविटी अभी आप देख रहे हो, तो मैं इसको चाहे रिमूव कर दूं ऐसे, तो ये कनेक्टिविटी अभी ख़त्म होगी इसमें से। अभी ये एनएफएस सर्वर रह गया, ठीक है। तो एनएफएस सर्वर में लास्ट टाइम मैं एक बार सारा डेटा यहाँ पे सिंक करना चाहता हूँ, तो मेरे पास क्या ऑप्शन है, ये सारा हमारे डाउन टाइम स्टार्ट हो गया। तो मैं कंपनी से ऑलरेडी बोल चुका हूँ, ठीक है आज मुझे इतने घंटे का डाउन टाइम दीजिए और मैं कर देता हूँ। तो मैं टास्क में एक बार फिर से जाता हूँ अपने datasync टास्क में। इस टास्क में आप जाके एक बार फिर से इसको स्टार्ट कर देते हैं, स्टार्ट विद डिफॉल्ट्स। तो क्या होगा कि एक बार फिर से जो मेरा डेटा होगा वो रनिंग स्टेट में आ गया। तो यहाँ पे देखिएगा लॉन्चिंग, तो ये लॉन्च स्टेट पे रहेगा थोड़ी देर और फिर ये अवेलेबल में आ जाएगा। तो जो भी मेरी नई फाइल्स अभी बनेगी, अभी आप सोचोगे कि मैं यहाँ आके फिर से देख लूँ, नहीं, तो यहाँ पे ये पुरानी ही रहेंगी। मेरा नए टास्क में नई फाइल क्रिएट होगी। अगर मैं लॉग्स में जाता हूँ, लॉग ग्रुप्स, तो उसमें A W S datasync, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये मेरा लास्ट वाला था 155 का, ठीक है, this is 155 just now created. इस पे क्लिक करेंगे आप तो इसमें दिखाएगा, ये देखो यहाँ पे सिर्फ इतना ही अभी बन गया है कि टास्क स्टार्ट हो गया, ठीक है। अभी आपको वेट करना पड़ेगा थोड़ी देर तो वो टास्क कंप्लीट करने के लिए। तो यहाँ लॉन्चिंग, अभी भी ये लॉन्चिंग पे रहेगा, then it will come to the means again transferring, then it will come to the available state. तो मैं वीडियो को यहीं पॉज कर लेता हूँ and then I will resume again. Okay, तो देखिए अभी फिर से ये टास्क अवेलेबल मोड में आ गया, तो इसका मतलब मेरा सारा डेटा एक बार फिर से सिंक हो गया। Let's go and check here firstly the logs. आप देखोगे तो जी वाले लॉग्स यहाँ पे आएँगे, तो देखिए ये जो जी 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 जी, तो ये सारे फाइल का वो चेक करता है, ट्रांसफर फाइल, ट्रांसफर फाइल, फिर वेरीफाइड फाइल, तो उन, उसने चेक कर लिया। अगर आप अपने आ, यहाँ पे जाएँगे एस थ्री बकेट में भी, तो आपको रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे जी वाले भी आने चाहिए। तो मैं एक बार माई डेटा पे क्लिक करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, see, yes it's already there, group, group hyphen grub, तो ये फाइल्स यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो it means मेरा ये सारा कॉपीड हो गया यहाँ पे। अभी मुझे इन तीनों की ज़रूरत नहीं है, ना एनएफएस, ना एजेंट की, ना इसकी, क्योंकि मेरा डेटा सारा यहाँ कॉपी हो गया। बट अभी मेरा एप्लीकेशन सर्वर इसको, इस डेटा को कैसे यूज़ करेगा, तो उसके लिए हमने लास्ट डेमो में देखा था how you can create the storage VM और स्टोरेज gateway सर्विस। तो ये मेरे पास ऑलरेडी बना हुआ है, तो same I will use it. तो यहाँ पे मेरा ये स्टोरेज gateway इंस्टेंस ऑलरेडी बना हुआ है, तो मैं क्या करूँगा, ओरिजोन में जाके just change with the storage gateway, यहाँ पे आ जाता हूँ स्टोरेज gateway. स्टोरेज gateway में आके मेरा ऑलरेडी gateway क्रिएट हो चुका है। मैं एक शेयर नया क्रिएट करूँगा, क्रिएट फाइल शेयर। तो मैं अपने फाइल शेयर के लिए क्या यूज़ करूँगा, तो अगर आप gateway पे हैं, अगर आपको दोबारा एक याद दिला दूँ कि अगर आप gateway ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है तो you can just create a file share, create file share. तो फाइल शेयर में जाके आप कौन सा gateway यूज़ कर रहे हैं, आपका बकेट का नाम क्या है, तो मेरा बकेट का नाम है ये, तो उसके अंदर फोल्डर है माई डेटा, तो मैं इसका बकेट का नाम मेंशन कर दूंगा इस स्टोरेज gateway में। तो यहाँ पे है माई डेटा स्लैश, तो ये पर्टिकुलर बकेट और इसमें अंदर ये फोल्डर शेयर हो जाएगा। तो ये पर्टिकुलर रीजन कौन सा है, ओरिजोन। तो नेम इसका मैं यही रहने दूंगा, इस डिपेंड करता है आप कौन सा रखना चाहते हैं। ये स्टेप सेम रहेंगे जो हमने लास्ट डेमो में कंप्लीट किए थे। अगर आप लॉग्स क्रिएट करना चाहिए तो let it be और just click on the next. तो यहाँ पे एस थ्री स्टैंडर्ड सब कुछ एज it is रहे, रहेगा। क्लाइंट पे मैं इसमें ऐड कर देता हूँ zero dot zero dot zero dot zero slash zero, कोई भी इसको एक्सेस कर सकता है for time being, in the for the demo purpose, just create it. तो जैसे ये क्रिएट होगा, file share you are creating on the gateway, क्या बोल रहा, सॉरी, ओके। तो अभी ये, अ, यहाँ पे स्टेटस अपडेटिंग में आ रहा है, तो आप वेट कर सकते हैं, ये अवेलेबल में आ जाना चाहिए। तो यहाँ पे नहीं तो आप लाइनक्स का इसको माउंट करने के लिए रेडी हो जाइए। तो यहाँ पे मैं एप्लीकेशन सर्वर पे आता हूँ। अभी मेरा जो एप्लीकेशन सर्वर है वो एनएफएस के साथ कनेक्ट नहीं है, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, तो एप्लीकेशन टीम क्या करेगी, एप्लीकेशन टीम को नहीं पता कि कुछ चेंज हो गया है बैकएंड में, तो आप उसके लिए क्या करते हो, तो सेम फोल्डर पे ऊपर आप माउंट करते हो, जो पहले था उसी फोल्डर के ऊपर माउंट कर देते हो, ताकि एप्लीकेशन को कुछ चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो मेरा बैकएंड सारा चेंज हो गया, तो मैंने ये datasync एक्सा दिया, लेकिन माउंट पॉइंट मेरा एम एन टी जो मेरा पहले था, एम एन टी के अंदर, अ, एन एफ एस माउंट, तो मैं यही दूंगा एन एफ एस माउंट, ठीक है, जो हमने पहले अनमाउंट किया था। तो इसको माउंट करते हैं। अगर मैं इसके अंदर जाता हूँ अभी slash M N T N F S mount L S hyphen L, देखते हैं, ये देखिए वो मेरी सारी फाइल्स जो जी से स्टार्ट हो रही थी, सी आर, अब मैंने आर से कॉपी की थी, एस से कॉपी थी, वो सारी फाइल्स यहाँ पे आ गई। अगर आप एक बार वेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे अपने जाइए, इस पर्टिकुलर से ए बी सी डी, फिर जी वाली फाइल, फिर आर से स्टार्ट होने वाली, फिर S last file system release, तो ये सारी फाइल्स यहाँ पे आपको दिखाई देनी शुरू होगी। अभी आपको क्या करना है, सिर्फ, आ, इस पर्टिकुलर को यहाँ पे तो अभी आपके पास फाइल शेयर भी क्रिएटेड है तो जो आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आ, हमारा टोटल डेमो कंप्लीट हो गया, जहाँ से हमने पहले माइग्रेशन किया डेटा को इस तरफ, बाद में इस S3 को यूज़ किया फिर से एप्लीकेशन सर्वर पे through storage gateway rather than old older way. Thanks everyone. Please delete after uh, this demo. Please delete all your setup, all your VMs unnecessary. Uh, there should not, uh, not be any charges for you. Thanks everyone. Take care. We'll meet again.